बड़ी खबर रूस से तीसरे विश्वयुद के आसार बनते दिख रहे हैं क्योंकि रूस ने संकेत दे दिया है कि वो युक्रेन पर नहीं रुकने वाला सीधी चेताव नहीं दिये कि पूरे यॉरप को और नैटो को स्वीडन की वायू सेना ने दावा किया है कि उनकी एय स्पेस में रूस के फाइटर जेट देखे गए उन्होंने इसकी तस्वीरें भी दुनिया को दिखाई है उत्री यॉरप में ये खलबली छोटी इसलिए नहीं कही जा सकती क्योंकि नैटो के स्वीडन और फिनलेंड तक पहुँचने की चर्चा कुछ महीनों से चल रही है और साफ संकेत ये मिल रहा है कि यॉक्रेन के बाद फिनलेंड और स्वीडन को रूस निशाना बना सकता है स्वीडन में हर कंप मचा हुआ है क्योंकि रूस की फाज तबाही मचा रही है यॉक्रेन में अगर रूस के fighter jet Sweden भी पहुंच रहे हैं तो ये वहां के लोगों के दिलों में डर पैदा करने वाली खबर है ये यॉरप में NATO के असर को रूस की तरफ से सीधी चनौती होगी अगर यूक्रेन से बात आगे बढ़ी तो विश्वयुद्ध छड़ जकता है इसलिए दावा किया जा रहा है कि तीसरे विश्वयुद्ध के हालात बनते देख रहे हैं